हेलो दोस्तों, पता है अक्सर तेल लगाने के बाद हाल ये हो जाता है, लेकिन अगर सिर में बहुत ज़्यादा दर्द है, ठीक है, नींद नहीं आ रही है, मतलब आप एकदम चिंताग्रस्त में रह रहे हैं, टेंशन है किसी बात का, आप बालों में तेल लगाइए, नींद भी बहुत अच्छी आएगी, आपकी चिंता भी ख़त्म होगी, मतलब मन एकदम शांत हो जाएगा। तो इसके लिए मैं हमेशा सरसों तेल यूज़ करती हूँ और सरसों तेल जो है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है बालों के लिए। और जो सरसों तेल मैं यूज़ करती हूँ वो हमारे घर का है और प्योर mustard oil, यानी कि खेती से निकाल करके जो तुरंत जाके जो पेराता है ना छाट छुट के बन के, तो वही तेल और मैं बालों में लगाई हूँ। टीवी वगैरह पे वीडियो में क्या दिखाता है कि बाल यूँ लहरा रहे हैं, खिल रहे हैं, लेकिन देखिए तेल लगाने के बाद ऐसा कुछ हाल नहीं होता है, सारे बाल चिपचिपे हो जाते हैं और पसीना भी बहुत ज़्यादा आता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो आज मैं किसी और से तेल लगाने वाली हूँ, तो किसी और से तेल लगाने में जो आनंद है वो खुद से लगाने में नहीं है। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं, यानी कि बालों में तेल लगाना शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, आप लोग काफ़ी दिनों से बोल रहे थे ना कि जो आपके बालों में मालिश करती हैं वो भाभी कहाँ हैं, तो देखिए आज वो आ गई और <laughs> मैं तैयार हुई थी वीडियो बनाने के लिए। बाल भी मैंने आज ही या शायद मुझे लगता है कल ही शैम्पू करी थी, लेकिन जब ये अचानक आ गई, क्योंकि मैं इनको बोली थी कि देखिए मुझे ना आपके बारे में याद नहीं रहता है कि आपको कब बुलाऊं, कभी-कभी आप अगर फुर्सत में हैं तो इधर आ जाया करिए मिलने। तो ये आई हुई थी ऐसे ही, तो मैं बोली जब आ ही गई हैं तो आइए बैठिए, मुझे थोड़ा काम कर लेने दीजिए। मैं कपड़े वगैरह सुखा ली थी मशीन में, बस उसको डालना था रस्सी पे। मैं बोली बैठ जाइए, अब आई हैं तो मैं एक वीडियो <laughs> आपके साथ बनवा लूँ। तो बस मैं बोली कि चलिए आइए बैठिए, और बस बैठ गई मैं भी बालों में तेल लगवाने। अक्सर ऐसा होता है कि जब भी मैं इनको देखती हूँ अपने बालों में मसाज ज़रूर करवा लेती हूँ। पता है ये जो चीज़ें हैं ना कोई नहीं करता है हम लोगों के साथ, क्या बताऊँ। आप खुद एक घर में हाउस वाइफ हैं, ठीक है, क्या किसी ने आपके बालों में या फिर आपके घर में रहने वाली ही जो बहुत सारी लेडीज़ हैं, क्या उन लोगों ने आपके बालों में इस तरह से क्या चंपिंग करी है? क्या नहीं करे होंगे। या फिर आपके बालों में इस तरह से मसाज या फिर तेल डाली है क्या? कोई नहीं करती होंगी लेडीज़ लोग, मैं पक्का लिख के देती हूँ। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कि ये मेरे बालों की इतनी अच्छी से मसाज कर रही हैं जो मुझे कभी नसीब भी नहीं होता। और ये ऐसा नहीं है कि मैं इनको पैसे दे रही हूँ तो ये आकर के कर रही है, ऐसा नहीं है। एक होता है, एक लगाव और स्नेह होता है। तो जब ये आती हैं तो हम लोग एक दूसरे का हालचाल पूछ लेते हैं। तो आई हुई थी ये, और मैं इनको स्पेशली बोली थी जब भी आप फ्री रहो तो आप एक बार मिलने ज़रूर आया करिए। अगर मैं उस वक्त फ़ुर्सत में रही तो आप लोगों से आ, मतलब आपसे मैं वीडियो बनवा लूँगी। तो मैं इनको जब भी बुलाती हूँ तो ये काफ़ी ज़्यादा बिज़ी रहती हैं अपने घर में ही, क्योंकि इनके तीन बच्चे हैं तो ये भी काफ़ी ज़्यादा बिज़ी रहती हैं।
मैं अपने <laughs> कामों में व्यस्त थी, वैसे ही वो आई थी, मैं बोली बस भाभी पाँच से दस मिनट लगेगा, मुझे बस कपड़े डालने दीजिए, जल्दी जल्दी कपड़े डाली और बैठ गई कि चलिए एक मेरे बालों में तेल डाल दीजिए, मुझे बहुत बहुत <laughs> अर्जेंट है वीडियो बनाना, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं आपके साथ वीडियो बनाए हुए। गर्मी की छुट्टियाँ जब थी ना उसके पहले ही मैं इनके साथ वीडियो बनवाई हूँ और चार वीडियो पब्लिक हुई हैं, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पसंद भी करा है। तो मुझे लगा कि शायद इनके साथ और भी वीडियो लानी चाहिए। तो मेरे बालों में कोई सिर भी दर्द नहीं था, मतलब कोई सिर दर्द नहीं था और ना मुझे बाल में तेल लगाने की ज़रूरत थी, इसलिए क्योंकि मैं कल ही शैम्पू करी थी और शैम्पू जब भी करती हूँ तो बहुत सारी वीडियोस वगैरह मुझे बनाने होते हैं यूट्यूब के पर्पस। लेकिन जब ये आई तो मैं बोली नहीं, मेरे बालों में तेल लगा दीजिए, क्योंकि ये बार बार लगता नहीं है। एक बात बताऊँ, हम महिलाएँ अपने काम में इतने ज़्यादा व्यस्त होते हैं, इतने ज़्यादा व्यस्त होते हैं कि हम लोग खुद से भी अपने बाल में तेल नहीं डालते हैं या डालना पसंद नहीं करते हैं। होता ये है ना कि हम लोग उस समय को चुनते हैं जब हमें कहीं जाना होता है और उसके एक रात पहले हम लोग तेल लगा लेते हैं बालों में, या फिर सुबह उठने के साथ ही तेल लगाते हैं और जाने वक्त शैम्पू कर लेते हैं। ऐसा भी बहुत से लोग करते हैं, लेकिन तेल बहुत ही कम लोग लगाते हैं। टाइम नहीं मिलता, याद नहीं आता या फिर तेल नहीं है सही। तो ये चुनाव करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आपको क्या करना है, शुद्ध सरसों का तेल लेना है अगर आपको अपने बालों में अच्छी खासी ग्रोथ चाहिए। अभी अभी जस्ट मैंने अपने बालों की हेयर कटिंग करी है और हेयर कटिंग कैसे की हूँ इसकी भी वीडियो यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो चुकी है कि आप घर पे कैसे अपने बालों का you hair cutting कर सकते हैं। साथ ही आगे मैं लेज़र कटिंग भी करी थी। अब मैं बता दूँ, मैं घर में पायल नहीं पहनती हूँ और ये आर्टिफिशियल पायल है इसलिए भी नहीं पहनती हूँ। पहनना तो चांदी की पायल चाहिए ना, और चांदी की पायल मेरी टूट गई है, तो <laughs> इस पायल को लेकर के मैं बैठी पड़ी थी कि जैसे ही वीडियो बनाऊंगी तो ये पहन लूँगी <laughs> लेकिन ये रखी की रखी रह गई, मैं भूल गई। इतने टाइम के बाद ही याद आया कि अरे मैंने तो पायल <laughs> पहनी ही नहीं, तो बस अभी मैं पहन ली और पहन ली तो अब आपको मैं दिखा रही हूँ। ये मैंने आर्टिफिशियल पायल ख़रीदी है डेढ़ सौ रुपये में और इसके घुंघरू एकदम लाजवाब है, बहुत अच्छी साउंड करती है। अब साउंड इतनी करती है कि डर लगता है कभी-कभी कि अरे मेरी वजह से कोई आदमी <laughs> डर ना जाए कि अरे चुड़ैल तो नहीं आ रही है, भूत तो नहीं आ रहा है, छम छम छम, बस यही वाला। खैर कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे मेन टॉपिक करती हूँ hair massage technique for pain relief. अगर आपके सिर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो आप इसके जगह सरसों तेल की जगह कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। ज़रूरी नहीं है कि सरसों तेल ही आप यूज़ करें। मुझे यही तेल बहुत पसंद है और यही तेल लगाती हूँ। स्पेशली जो सरसों का तेल होता है मैं गांव से मंगवाती हूँ।
और हम लोग सब कोई सरसों तेल ही यूज़ करते हैं, लाइक फुल बॉडी में, हेयर में, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है। अगर आपको सर्दी हुई है ना, अभी देखिए मौसम क्या चल रहा है, बारिश का दिन चल रहा है, तो ऐसे में आप नाक में भी सरसों तेल डाल सकते हैं। इससे आपकी सर्दी जो ऐसे जाम हो गई है वो भी खुल जाती है। ये प्योर मतलब mustard oil है, सरसों तेल शुद्ध शुद्ध है, जिसको शुद्ध बोलते हैं ना। हम लोग के गाँव में, ससुराल में हमारे होता है सरसों तेल, मतलब सरसों की खेती की जाती है, उसके बाद उसको वहीं पे पेराया जाता है, तेल निकलता है शुद्ध। इसी में हम लोग का खाना वगैरह बनता है, बॉडी में लगाया जाता है, बाल में लगाया जाता है। अलग से तेल नहीं हम लोग ख़रीदते हैं बाल में लगाने के लिए। हाँ, शादी के पहले मैं कोई कोई तेल लगाती थी, बहुत कम लगाती थी, तेल ही नहीं लगाती थी शादी के पहले। लेकिन शादी जब से हुई है, बच्चे हुए हैं, तब से तो तेल लगाना बहुत ज़रूरी हो गया है और अच्छा भी लगता है लगाने में। और जो तेल है ना, बाल की जड़ों में स्पेशली लगाना चाहिए, ऐसा नहीं है कि केवल ऊपर ऊपर लगा लिया, बाल के जड़ों में और ऊपर ऊपर, ताकि जो भी बाल हैं हमारे उसको भी पोषण मिल सके। तो हमारे बाल क्या होता है ना, धूप से बहुत ज़्यादा डैमेज होते हैं या फिर धूल गंदगी जितनी भी वो बालों में चिपक सी जाती है, तो अपने गंदे बालों में भी तेल नहीं लगाना चाहिए। गंदे बालों में आप नहीं लगा सकते हो कि लाइक आपने एक हफ्ते, एक हफ्ता आपने बालों को धुले हुए हो गया और फिर आप तेल लगा रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं। आप तीन चार दिनों में भी तेल लगा सकते हैं। जैसे आपने शैम्पू किया, तीन चार दिन हो गए तो आप तेल लगा लीजिए, उसके बाद अगले दिन शैम्पू कर लीजिए। मैं तो ऐसा ही करती हूँ। बहुत से लोग बोलते हैं ना, जो ज़्यादातर हेयर एक्सपर्ट हैं, कि आप आधा घंटा पहले तेल लगाए बालों में और फिर तेल मतलब वो धुल लें। मुझे ये सब सही नहीं लगता है। एक बात बताना चाहूँगी, हमारे आज भी गाँव में अगर आप चले जाओ तो वहाँ पर देखोगे जितनी भी महिलाएँ हैं ना, उन लोगों का तेल लगाने का तरीका अलग होता है। क्या तरीका होता है मैं आपको बताती हूँ। जो गाँव में महिलाएँ होती हैं उन लोगों को तेल लगाने की इतनी सी आदत हो गई है कि वो बिना तेल लगाए बिल्कुल भी रह नहीं पाती हैं। जो गाँव की महिलाएँ होती हैं जैसे ही अपने बालों में शैम्पू करती हैं और शैम्पू करने के बाद वो लोग अपने बालों को नहीं बांधती हैं, वो थोड़ी देर खुले रखती हैं जब तक कि वो बाल नेचुरली सूख नहीं जाए। शहरों में क्या होता है, हेयर ड्राई चलाया, ड्रर पूरा बाल सुखा लिया, ठीक है, उससे बाल डैमेज होते हैं, बाल दो मुँहे होने लगते हैं, टूटना शुरू हो जाता है, कमज़ोर हो जाते हैं। वो गर्म भाप निकल रहा है ना, तो वो कमज़ोर हो रहे हैं बाल। और वहाँ पे गाँव में क्या है, नेचुरली हवा से, धूप से, ऐसे ही जैसे भी काम करते करते एक घंटे में सूख जाता है बाल, ठीक है। सूखने के साथ ही वो महिलाएँ तुरंत से तेल लेकर के बालों में, ज़्यादातर तेल यहाँ सिर के बीचों बीच जहाँ पे हम लोग का फोरहेड के ऊपर एकदम बहुत सारा तेल डालती हैं और उसको ऐसे थप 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 एकदम से अंदर, सर मतलब सिर के अंदर एकदम बीच में तारू के पास जिसको बोलते हैं, करती है और उसके बाद ना धीरे धीरे पूरे बालों में लगाएँगी और लगाने के बाद अपने बालों को कंघी करके चोटी या जूड़ा जो भी बना लेंगी। तो इसके बाद तीन चार दिन जब होगा और फिर से वो या फिर एक हफ़्ते के बाद शैम्पू करेंगे, फिर से वैसे ही सुखाएँगे बालों को एक घंटे के बाद और फिर से क्या करेंगे वो लोग, फिर से बालों में तेल लगाएँगे। तो ये प्रोसेस होता है गाँव में। और शहरों में क्या होता है, शहरों में बताती हूँ क्या होता है। शहर के लोग जब आपको शैम्पू करना होता है आधा घंटा पहले या ए, उसके सुबह सुबह तेल लगाएँगे या तो फिर एक दिन पहले रात में तेल लगा के सोते हैं ताकि हमको कोई ना देखे, ताकि तेल लगाने वाली महिला यही सोचती है, लड़कियाँ यही सोचती है शहर वाले कि मुझे कोई ना देखे ऐसे, क्योंकि तेल लगाने के बाद ना चेहरा बहुत ख़राब हो जाता है। लेकिन आपने शुरू में मुझे देखा ना कि मैं अपना चेहरा दिखा रही थी और मैं पार्लर में बैठी थी, तो ये जो आप देख रहे हैं ये मुझे बालों में लगाई तेल वगैरह। उसके बाद मैं पार्लर गई थी और बगल के दुकान से जा कर के सब्जियाँ और कुछ ग्रोसरी सामान भी ले ले आई और सब्जियाँ भी लेके आई। तो आपने मेरी वीडियो देखी, ठीक है। शुरू में आप देख लीजिए मैं पार्लर में बैठी हूँ तेल लगाए हुए, वही लिपस्टिक <laughs> और यही बाल में तेल लगा हुआ। तो मैं तो तेल लगा करके चली जाती हूँ, लेकिन कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा शर्म आती है। आपने ये चीज़ें ध्यान दी होगी। मैं भी देखिए एक छोटे से शहर से हूँ, लेकिन ज़्यादातर मैं जो रहूँ रही हूँ गाँव वाला लाइफ स्टाइल ही जी हूँ। जैसे मेरे नानी का घर गाँव है, मेरी दादी का घर गाँव है, मैं जहाँ रहती थी वो छोटा सा गाँव वाला ही एरिया है। उसको शहर भी बहुत नहीं बोलेंगे क्योंकि शहर से घुस के हम लोग गली वगैरह में रहते हैं, ठीक है। कॉलोनी तो अच्छी है, लेकिन हम लोग का जो लाइफस्टाइल था वो बिल्कुल ही नेचुरली विलेज में जैसा होता है वैसा ही। आप अक्सर देखते होंगे कि जो शहर में रहते हैं ना, उन लोगों के बाल बहुत जल्दी सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। आपको मैं बता दूँ कि मेरे जो बाल हैं, मेरा थर्टी प्लस एज हो चुका है, मैं तीस साल की हो गई हूँ और मेरे बाल पता है मुश्किल से अभी चार बाल मेरे सफ़ेद हुए हैं और ये चार मुझे दिखे थे तब से मैं ना बहुत टेंशन में आ गई थी कि ओ मेरा बुढ़ापा आ गया क्या। <laughs> मैं मतलब मेरे अंदर बहुत अजीब अजीब फीलिंग्स आती है <laughs> और मुझे लगता है मेरी तरह बहुत लोगों को आती होगी और जिन लोगों को बहुत कम उम्र में हो गया उन लोगों को शायद ये वाली फीलिंग्स नहीं आ सकती हैं। मैं देखती हूँ कि गाँव वाली जितनी भी महिलाएँ होती हैं ना, उन लोगों के बाल काफ़ी ज़्यादा मोटे होते हैं, लंबे होते हैं और वाइट तो बिल्कुल भी नहीं होते हैं, सफ़ेद बहुत कम होते हैं। सफ़ेद जो बाल है ना, उन लोगों के चालीस साल के बाद आते हैं, शुरू हो जाते हैं होना, या ठीक है, या पैंतीस या फोर्टी प्लस होने के टाइम आती है, इतना जल्दी नहीं आता है। यहाँ तक कि मेरी एक बुआ है छोटी वाली, उनके भी बाल एकदम से सफ़ेद नहीं हैं, एकदम काले हैं, सारे के सारे बाल काले हैं, एक भी सफ़ेद नहीं है, जबकि उनका ना thirty five thirty five plus हो चुका है मेरी छोटी वाली बुआ का। और यहाँ तक कि और भी बहुत सारे लेडीज़ लोग को मैं देखी हूँ कि जो गाँव वाले हैं वो लोगों का जो तेल लगाने का मेथड मैं आपको बताई ना कैसे लगाती हैं, जो भी हिसाब से लगा रही हैं, हमेशा तेल लगा रही हैं, उन लोगों के बाल लंबे काले घने होते हैं, सफ़ेद नहीं होते हैं। गाँव में, शहरों में सफ़ेद हो जाते हैं।
क्यों होता है ऐसा? मेरे भी बाल सफ़ेद नहीं हैं। मैं खुश होती हूँ कि मेरे इतने जो भी बाल हैं ना वो काले हैं और मैं कोई भी अपने बालों में कलर वगैरह नहीं लगाती हूँ। हाँ, मेहंदी लगाती हूँ इसलिए क्योंकि मुझे अपने बाल चमकदार देखना बहुत ज़्यादा पसंद है कि धूप में चमके, थोड़ा सॉफ्ट रहे, मुलायम रहे एकदम, ये सारी चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस इसलिए मैं बालों में मेहंदी लगाती हूँ। और मेरे हस्बैंड तो कभी-कभी मजाक भी करते हैं कि तुम झूठ बोलती हो, तुम बाल को कलर करती हो इसलिए तुम्हारे बाल काले हैं, मैं नहीं रहता हूँ तब तुम बाल को काले कर लेती हो। <laughs> मैं बोलती हूँ नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, मेरे बाल नेचुरली ब्लैक ही हैं शुरू से, और अब भी मेरे बाल वाइट हुए हैं तीन चार, वो भी, और वो भी अब नहीं दिखते हैं। <laughs> तो मुझे बेहद खुशी है। खैर, आप लोगों को वीडियो कैसी लगी आप लोग बताइएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, और यूज़फुल लगी हो तो शेयर करिएगा, चैनल पर नया है सब्सक्राइब करिएगा, <laughs> और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उन लोगों को थैंक यू, दिल से धन्यवाद। ऐसे ही मेरी वीडियो देखते रहिए, और अगर आप लोगों का कोई कमेंट हो, कोई सुझाव हो तो आप मुझे बता सकते हैं कि मैं आगे नेक्स्ट किस तरह की वीडियो लाऊं। आप और कौन से तेल से बालों की हेयर मसाज देखना चाहते हैं, कौन सा तरीका आपको पसंद है बताइएगा। बाय।